भारत में कोरोना वायरस के मामले एक बार फिर से रफ्तार पकड़ रहे हैं। पिछले दो हफ्तों से देश में संक्रमितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के तीन हजार चार सौ इक्यावन नए केस सामने आए। ये शनिवार को मिले कोरोना मामलों के मुकाबले नौ फीसदी कम है। हालांकि पिछले एक दिन में 40 लोगों की मौतों ने चिंता बढ़ा दी। दरअसल शनिवार को मृतकों का आंकड़ा 22 रहा था, यानी कि एक दिन बाद ही जान गंवाने वालों की संख्या में लगभग दुगना का इजाफा हुआ। नए मामलों के जुड़ने के साथ ही देश में संक्रमित हो चुके लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ इकतीस लाख दो हजार एक सौ चौरानवे पहुंच गई। वहीं उपचाराधीन मरीजों यानी कि एक्टिव केसों की संख्या बढ़कर बीस हजार छह सौ पैंतीस हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक संक्रमण से 40 और मरीजों की जान गंवाने से देश में मृतकों की संख्या बढ़कर पाँच लाख चौबीस हजार चौंसठ पहुंच गई। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या संक्रमण के कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत है, जबकि कोविड नाइन्टीन से स्वस्थ होने वालों की राष्ट्रीय दर अट्ठानवे दशमलव चौहत्तर प्रतिशत है। मंत्रालय के मुताबिक पिछले 24 घंटे में कोविड नाइन्टीन के उपचाराधीन मरीजों की संख्या में 332 की वृद्धि देखी गई। वहीं संक्रमण की दैनिक दर शून्य दशमलव छियानवे प्रतिशत है। साप्ताहिक दर की अगर हम बात करें तो ये शून्य दशमलव तिरासी प्रतिशत दर्ज की गई। आंकड़ों के अनुसार देश में कोविड नाइन्टीन से उभरने वाले लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ पच्चीस लाख सत्तानवे हजार चार सौ पिचानवे हो गई, जबकि मृत्यु दर एक दशमलव बाईस प्रतिशत है। भारत में कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में टीकाकरण महत्वपूर्ण हथियार साबित हुआ। सरकार ने भी वैक्सीनेशन की रफ्तार लगातार बनाए रखी। पिछले एक दिन में ही देश में सत्रह लाख उनतालीस हजार वैक्सीन डोज दी गई। इसी के साथ भारत में अब तक 190 करोड़ वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। फिलहाल हम बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो लगातार चार दिनों से जनपद सहारनपुर में एक भी मरीज में संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई। फिलहाल अभी भी सक्रिय मामलों की संख्या एक पर बनी हुई है। आज के लिए बस इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे लेटेस्ट अपडेट के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं।